अंग्रेजी बोलने में सबसे यूजफुल सेंटेंसेस जो इस प्रकार से हैं। सबसे पहला है can keep, इसका मतलब होता है करते रह सकता है, कोई काम करते रह सकता है, मतलब can keep का प्रयोग करेंगे। वो पढ़ते रह सकता है, सेंटेंस बनेगा ही can keep studying, वो पढ़ते रह सकता है। हम लोग मैच खेलते रह सकते हैं, सेंटेंस बनेगा we can keep playing the match, हम लोग मैच खेलते रह सकते हैं, we can keep playing the match. तुम लोग अंग्रेजी बोलते रह सकते हो, you can keep speaking English, you can keep speaking English, तुम लोग, तुम लोग अंग्रेजी बोलते रह सकते हो। रवि दौड़ते रह सकता है, रवि can keep running. ध्यान रहे कि कीप आपका ये जो वर्ड है इसके बाद आपको वी फोर का यूज करना है। अगर वर्ब आता है तो आईएनसी के साथ आएगा, इस बातों को ध्यान में रखना है। जैसे अगर प्ले आ रहा है तो आपको उसे करना होगा प्लेइंग, अगर गो आ रहा है तो गोइंग करना होगा, स्पीक आ रहा है तो स्पीकिंग करना होगा, रन आ रहा है तो रनिंग करना होगा। इस प्रकार से आपको ध्यान में रखना है। आगे समझते हैं need to keep, इसका मतलब है करते रहने की जरूरत है। जैसे उसे दवाई लेते रहने की जरूरत है तो सेंटेंस बनेगा he needs to keep taking medicine, he needs to keep taking medicine, उसे दवाई लेते रहने की जरूरत है। मेरे भाई को परीक्षा की तैयारी करते रहने की जरूरत है, my brother needs to keep preparing for the exam. Akash को पैसे कमाते रहने की जरूरत है, Akash needs to keep making money, Akash needs to keep making money, Akash को पैसे कमाते रहने की जरूरत है। आगे है should keep, should keep का मतलब होगा करते रहना चाहिए और इससे हम प्रयोग करते हैं एडवाइस देने के लिए। जब भी हम एडवाइस देते हैं तो वहां पर हम शुड का यूज करते हैं और उसके साथ आपका वर्ड आया हुआ है कीप, जो बताएगा कि कोई काम करते रहना चाहिए। सेंटेंस बनेगा उससे अभ्यास करते रहना चाहिए, he should keep practicing, he should keep practicing, उसे अभ्यास करते रहना चाहिए। अमन को अंग्रेजी बोलते रहना चाहिए, सेंटेंस बनेगा Aman should keep speaking English, Aman should keep speaking English, Aman को अंग्रेजी बोलते रहना चाहिए। तुम्हें समय पर दवाई लेते रहना चाहिए, तो सेंटेंस बनेगा you should keep taking medicine on time, you should keep taking medicine on time, तुम्हें समय पर दवाई लेते रहना चाहिए, कोई काम करते रहना चाहिए, that means आपको यूज करना है should keep.
Had to keep, had to keep means करते रहना था, कोई काम करते रहना था। एग्जाम्पल है, उसे काम करते रहना था। He had to keep working, he had to keep working, उसे काम करते रहना था। छात्र को पढ़ते रहना था। The students had to keep studying, इस पर से बोल सकते हैं। किसान को खेत में काम करते रहना था। The farmer had to keep working in the farm, the farmer had to keep working in the farm, किसान को खेत में काम करते रहना था। सुमन को दौड़ते रहना था। Suman had to keep running, Suman had to keep running, Suman को कहा, सुमन को दौड़ते रहना था। ऐसे हम वाक्य कई सारे बना सकते हैं। आगे है will have to keep, will have to keep का मतलब होता है करते रहना होगा या करते रहना पड़ेगा। ये दोनों सेंस में हम यूज कर लेते हैं। जब हम हिंदी बोलते हैं तो बोलते हैं तुम्हें पढ़ते रहना होगा, तुम्हें खाना बनाते रहना पड़ेगा, ऐसे हम बोल सकते हैं। सेंटेंसेस ऐसे ही हम कई सारे बना सकते हैं गाइस। जैसे उसे बोलते रहना होगा, he will have to keep speaking, he will have to keep speaking, उसे बोलते रहना होगा। तुम्हें इसका इंतजार करते रहना होगा, you will have to keep waiting for him, तुम्हें उसका इंतजार करते रहना होगा। रवि को लिखते रहना होगा, Ravi will have to keep writing, Ravi will have to keep writing, Ravi को लिखते रहना होगा। तो सेंटेंसेस आप देख पा रहे हैं कितना इजी तरीके से बन रहे हैं। रवि को लिखते रहना होगा, Ravi will have to keep writing, write means लिखना, और राइट का यहाँ पर राइटिंग हो गया है, वी फोर हो गया है, क्योंकि Keep के बाद वी फोर ही आता है। यूज्ड टू Keep इसका मतलब होता है करते रहते थे, कोई काम करते रहते थे मीन्स यूज्ड टू Keep का प्रयोग करेंगे। जैसे वो शराब पीते रहते थे, सेंटेंस बनेगा he used to keep drinking wine, वो शराब पीते रहते थे। तुम लोग गेम खेलते रहते थे, तो सेंटेंस बनेगा you used to keep playing the game, you used to keep playing the game, तुम लोग गेम खेलते रहते थे। हम लोग मैच खेलते रहते थे, सेंटेंस बनेगा we used to keep playing the match, we used to keep playing the match, हम लोग मैच खेलते रहते थे। तो ऐसे हम सेंटेंसेस बना सकते हैं यूज्ड टू Keep की मदद से। हैज या have to Keep मतलब करते रहना है। हैज या हैव के साथ आप लगाएँगे टू Keep, करते रहना है। जैसे कि तुम्हें सब्जी बेचते रहना है, you have to keep selling the vegetables. Ravi को पत्र लिखते रहना है, Ravi has to keep writing a letter.
प्रिया को अंग्रेजी सीखते रहना है। Priya has to keep learning English. Sentences आप देख पा रहे हैं, हैज हैव के साथ आप यूज कर पा रहे हैं। सेंटेंस आगे है आपका ought to keep. Ought to keep का मतलब होता है करते रहना चाहिए, उसे अपने माता पिता की सेवा करते रहना चाहिए। तो सेंटेंस बनेगा he ought to keep serving his parents. हम लोगों को अपने देश की सेवा करते रहना चाहिए। We ought to keep serving our country. मुझे अपने समाज के बारे में सोचते रहना चाहिए। I ought to think, I ought to keep thinking about my society, ought to keep thinking about my society. ऐसा आपको सेंटेंसेस बनाना है। मतलब मैं बता दूंगा इसके आपका आउट टू का भी मतलब होता है चाहिए, लेकिन इसके बाद Keep आया है, इसका मतलब हो गया है करते रहना चाहिए। और आपके Should का भी मतलब होता है चाहिए, इसका भी मतलब होता है चाहिए। Should का आप यूज करते हैं एडवाइस के लिए और इसका आप यूज करते हैं सलाह के लिए, और आप ought to का यूज करते हैं नैतिक धर्म बताने के लिए, मॉरलिटी बताने के लिए। तो आपको इन सभी के बीच डिफरेंस भी समझने की जरूरत है। आगे है Could Keep, इसका मतलब होता है करते रह सकता था, जिससे वो कल सोते रह सकता था। He could keep sleeping yesterday, ऐसे हम बोल सकते हैं। मेरा भाई उससे बात करते रह सकता था। My brother could, my brother could keep talking to him. यहाँ पर आपको Could Keep के बाद we four use करना है। My brother could keep talking to him, मेरा भाई उससे बात करते रह सकता था। रमेश मोबाइल चलाते रह सकता था। Ramesh could keep using the phone. Sentences इसी तरीके से बनाए जा रहे हैं। ऐसे ही कई सारे सेंटेंसेस हैं जहां पर हम यूज कर सकते हैं। So guys, thanks for watching, that's all for today.